हे गाइस बट्सब वेलकम टो टेकन टूस्वेर आज की इस वीडियो में हम आईक्यू जी 3 के अंबॉक्सिंग कर रहे हैं तो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट गेट स्टार्टिट तो गाइस चले हम लोग हमारी अन्बॉक्सिंग को स्टार्ट करते हैं सामने की तरफ हमारा आईक्यू का बॉक्सर रखावा जिसे हम लोग खोलेंगे इसकी हम दोन तरफ से पहले शील खोल लेते मेर से की तरफ से खोली इसलिए मेर्को थोड़ा क्रोध आया तो मैंने इस लि लिड मिलती है जिसे कि अब लोग अभी उठाएंगे और साइड में रखतेंगे उसके नीचे के तिरफ हमें एक चार्जिंग ब्रिक मिलती है जो कि है एक 66W की विवो का फ्लेश चार्जर है यह इसे भी हमें लोग साइड में रखते हैं 66W गाइस बहुत होता है और देखते हैं हमें इस फोन के अंदर और क्या-क्या मिलता है और इस एंवलप के अंदर हमें जो चीज मिलते हैं आप दिखा रहता हूं सबसे पहले चीज जो मेरे को वह संदुन दिख ही बोग संदू है को हमारी डाटा केबल जो कि एक है Micro USB to Type C data केबलो और गास ब्हुत केक्ष क्वालिटी की बात करें तो सबस्स्क्रन तीर क्लिती और मुर्स दॉक्स के अंदर मिलता है कुछ हमें सूरिस बोक्स डॉक्क्रन और कुछ सबसे पहले हम लोग इस पैकेजिंग से निकाल लेते हैं वसे आपको लग रहा होगा होगी फोन एकदम नहीं आया है इसके में सील भी खोली है तो आपको लग रहा होगी कुछ पुराना नहीं है दरसल यह फोन इसे लाश्ट 15 डेर से यूस कर रहा हूँ यह मैं आपको अन्बोक्सिंग दिखाना बहुत जरूरी इसलिए मैं इसके अन्बोक्सिंग रिकॉर्ड करी बिकॉस आप मेरे जादे इंपोर्टेंस रखते हो और यह फोन बूट हो चुका है सामने की तरफ में आई अगर कवर लगाने के अधा हमारा फोन दिखता तो ठीक है अच्छा है और प्रोडेक्शन के लिए कवर होना भी चाई कि आपके फोन को कोई डैमेज बगेर नाज है फोन के अगर कवर के अगर कट आउस की बाद करें तो कट आउट एकदम सही थे थे थोड़ा सभी दोदर करनी था बिकॉस क्योंकि ब्रेंड ने खुद बनाया तो कट आउट सही ना होंगे और अगर बात करो जैसे किसी किसी कवर में होता है कि आप साइड से स्वाइप कर रहे हो तो कवर से में फिंगर टच उतियों स्वाइप में दिखता थी तो इसमें ऐसा कोई प्रॉबलम न 1080 पर 30 fps पर रिकॉर्ड कर सकता है HDR और फोन की ब्रैटनेस कितनी है यह मेरे को पता नहीं है लेकिन आपको मेंशन कर दूंगा इधर उपर तो आप देख लेना कि इसकी ब्रैटनेस कितनी है और अगर हम इसके बैक साइड की रात कर तो इसमें आपको पीछे प्लास्टिक ब पीछे की तरफ आप 4K 30 fps 60 fps पर रिकॉर्ड कर सकता है 1080 पर 30 60 जाइरो है और EIS का सपोर्ट है अगर हम बात करें पोर्ट से न बटन की तो नीचे की तरफ आपको एक USB टाइप 3.5 mm जैक और स्पीकर ग्रिल मिलता है उपर की तरफ आपको माइक और सेकंडर माइक मिलता है और निकालका हम लोग देखते हैं कि यह फिल एक डेडिकेटिध एसदी कार्ड तो यह है और इसके दरफ गया पानी नहीं मिलता है तो पानी जलदी ना गुझे फोन में वैसे फोन पर आइप यह तो प्रोडेक्शन होगी हमारी पानी से साइड में आपको फिंगर प्रेंट से वोल्यूम अप्डाउन बटन विलता है लेट साड़ में कुछ नहीं मिलता है एकदम ब्लैंक है तो कुछ इस स्पैसिफिकेशन और ओस कहरें बात लिए तो इसके अंदर आपको कॉलकॉम का स्नैपड्राइगन 760 8G देखने को मिलता है इसके अंदर आपको यूफस्टोरिस 2.2 और इसमें आपको तीन वेरिंट मिल जाता है और आपको करेंटली फंटच का ओएस मिलता है जो की वीवो का ओस है और यह करेंटली एंडॉड 11 पर करना है यह वह अपको एपको एप अच् हुआ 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 अजlus एक दोटनी मिलता है आपको एपको एक ordered को neurolog on कीवोल स нажाईी है